तो अभी पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था मीरे से लार्ज कैप फंड का रिव्यू दिया था बेस्ड ऑन फिर फोर सी मॉडल। तो आपने फोर सी मॉडल की वीडियो हमारी नहीं देखी तो पहले आप चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख लीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तभी आपको उसके बारे में समझ आएगा और आप आसानी से इस फंड को समझ पाएंगे। तो चलिए मैं शुरू करता हूं। AXIS MID CAP FUND के रिव्यू के बारे में आपको बताऊंगा, फंड का ऑब्जेक्टिव बताऊंगा और बताऊंगा कि क्यों आपको AXIS MID CAP FUND में investment करना चाहिए और आप किस प्रकार के इन्वेस्टर्स के लिए ये फंड सूटेबल है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो फंड का मेन investment ऑब्जेक्टिव है वो है to achieve long term capital appreciation by investing predominantly in equity and equity related instruments of mid cap companies. तो फंड का जो ऑब्जेक्टिव है, investment ऑब्जेक्टिव है, वो लॉन्ग टर्म कैपिटल अप्रिशिएट करना है बाय इन्वेस्टिंग इक्विटी और इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स में investment करके, मिड कैप कंपनीज के इक्विटी रिलेटेड सिक्योरिटीज़ में investment करके वहाँ से लॉन्ग टर्म के लिए कैपिटल अप्रिशिएट करना इस फंड की investment ऑब्जेक्टिव है। However, there can be no assurance or guarantee that the investment objective of the scheme would be achieved. तो कोई भी गारंटी नहीं है और ना ही कोई एश्योरेंस दी जा रही है कंपनी की तरफ से, फंड हाउस की तरफ से कि जो स्कीम का investment ऑब्जेक्टिव है वो अचीव होगा आने वाले टाइम में। तो जैसा कि आपको पता है कोई भी गारंटी नहीं है, ना मार्केट में ना mutual funds में, because mutual funds are subject to market risk. So please read all documents before you investing. तो आपको किसी भी प्रकार की investment एडवाइजरी चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के थ्रू ही किसी भी स्कीम में investment कीजिए। तो चलिए जानते हैं why AXIS MID CAP FUND की AXIS MID CAP FUND में ही क्यों investment किया जाए। The fund has constantly outperformed other similar funds providing best return. तो जो फंड है आउट परफॉर्म किया है, जो मिड कैप अनदर फंड है उसके अकॉर्डिंग जो है आउट परफॉर्म किया है, प्रोवाइडिंग बेस्ट रिटर्न। सबसे ज़्यादा जो बेस्ट रिटर्न इस फंड ने प्रोवाइड की है मिड कैप कैटेगरी में। Performance fund versus benchmark, it has been able to beat the benchmark consistently four years with good amount of returns. तो आपको बताऊं कि मैं हर एक फंड का जो एक बेंचमार्क होता है जो कि उसको ट्रैक करता है, वहीं से रिटर्न्स जनरेट होती है। बट अगर देखिए, अगर बेंचमार्क को ट्रैक कर आउट परफॉर्म कर दे बेंचमार्क से भी, अब बेंचमार्क के अकॉर्डिंग ही रिटर्न्स रही तो फिर तो कोई मतलब कि ज़्यादा बात नहीं होती। बट कोई फंड मैनेजर अगर फंड ही कोई म्यूचुअल फंड की स्कीम अगर फंड बेंचमार्क को आउट परफॉर्म कर देती है, बेंचमार्क से भी आउट परफॉर्म कर देती है, तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है। और लगातार चार साल तक जो है गुड रिटर्न्स दे रहा है, बेंचमार्क को बीट करके फंड जो है आउट परफॉर्म कर रहा है। तो फंड में ये कैपेबिलिटी है कि बेंचमार्क को भी जो है बीट कर सकते हैं। An inviting prospect with a good fund manager with an impressive dossier, a low expense ratio for the direct plan and good performance in the short history. तो एक फंड मैनेजर जी है जो गुड है, बहुत ही अच्छा है, एक एक्सपीरियंस है उनको, और लो एक्सपेंस रेशियो है फंड की। जो एक्सपेंस रेशियो आपको पता है एएमसी के थोड़े बहुत चार्जेस होते हैं जो ऐड में या अनदर फंड को मैनेज करने में लगते हैं। तो एक्सपेंस रेशियो भी लोअर है, वो हर एक फंड का ही एक्सपेंस रेशियो होता है and good performance its short history. तो अच्छी परफॉर्मेंस है इन इस फंड की थोड़ा शॉर्ट टर्म में। स्कीम के बारे में जान लेते हैं। जो स्कीम है ओपन एंडेड स्कीम है, यानी कि आप कभी भी इसमें से अपना पैसा निकलवा सकते हैं। इंसेप्शन डेट है जो 8 फरवरी 2011 को ये फंड लॉन्च हुआ था। फंड मैनेजर जी हैं जो श्रेयस दिवालकर जी इस फंड को मैनेज कर रहे हैं और बेंचमार्क है जो S and P B S C mid cap इस फंड का बेंचमार्क है। मैक्सिमम एग्जिट लोड है जो वन परसेंट लगेगा आपको। ए है करोड़ में थर्टी सितंबर 2020 के अनुसार छः हज़ार सात सौ इकतीस पॉइंट चौंसठ करोड़ इस फंड का टोटल ए है। मिनिमम investment है जो आप इसमें पाँच हज़ार रुपये से लमसम investment कर सकते हैं और SIP जो आप इसमें पाँच सौ रुपये से भी शुरू कर सकते हैं। तो मैं आपको पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप अच्छे से वहाँ पर पढ़ सकते हैं, क्योंकि अब यहाँ पर आपको कुछ कुछ बातें समझ भी नहीं आ रही होंगी। और फाइव इयर्स की हिस्ट्री के बारे में बात करें, एन के बारे में, नेट एसेट के बारे में, फंड रिटर्न्स के बारे में और बेंचमार्क के रिटर्न्स के बारे में। एन जो है as on thirty first March financial year twenty twenty one में बयालीस पॉइंट तेरह पैसे और टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में बत्तीस पॉइंट छप्पन परसेंट। तो आगे के अभी चार साल की मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। नेट एसेट है जो ए है फंड का as on thirty first March in twenty twenty one छः हज़ार सात सौ इकतीस पॉइंट चौंसठ करोड़ और फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी में चवालीस हज़ार तैंतीस पॉइंट जीरो करोड़ रुपए फंड का टोटल ए था। फंड की जो रिटर्न है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में तीस पॉइंट सैंतीस परसेंट की रिटर्न इस फंड ने दी है और फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी में नेगेटिव रिटर्न दस पॉइंट सतासठ परसेंट की रिटर्न इस फंड ने डिलीवर की हैं। बेंचमार्क की रिटर्न के बारे में बात करें तो फंड का जो बेंचमार्क है यानी कि S and P B S C mid cap financial year twenty twenty one में उनतालीस पॉइंट अस्सी परसेंट की रिटर्न और फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी में नेगेटिव रिटर्न छब्बीस पॉइंट बत्तीस परसेंट की रिटर्न इसके बेंचमार्क ने दी है, यानी कि S and P B S C mid cap benchmark ने दी है। क्वार्टरली परफॉर्मेंस की बात करें तो ये आप चेक कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में जब आपको लिंक दूंगा तो आप आराम से बैठ के इसको चेक कर सकते हैं, आ, क्योंकि अभी मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा तो काफ़ी लंबी हो जाएगी, फिर आप बोर हो जाएंगे और वीडियो को स्किप कर करके देखें, तो इसलिए मैं डिस्क्रिप्शन में इसके बारे में लिंक दे दूंगा। तो टॉप फाइव स्टॉक हैं जो टॉप फाइव होल्डिंग है इस फंड की, वो है इप्का लेबोरेटरीज लिमिटेड में एलोकेशन है जो पाँच पॉइंट तैंतीस परसेंट का, पी आई इंडस्ट्रीज़ में चार पॉइंट छप्पन परसेंट की होल्डिंग है, वोल्टास लिमिटेड में तीन पॉइंट उनसठ परसेंट की, Cholamandal investment and finance company limited में तीन पॉइंट तिरपन परसेंट की, एम फेजेज लिमिटेड में तीन पॉइंट तीस परसेंट की इस फंड की होल्डिंग्स हैं। टॉप फाइव सेक्टर हैं जो हेल्थ केयर में सबसे ज़्यादा चौदह पॉइंट सत्तावन परसेंट की एलोकेशन है इस फंड की, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में नौ पॉइंट दस परसेंट की, रिटेलिंग में आठ पॉइंट पचासी परसेंट की, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में आठ पॉइंट बासठ परसेंट की और केमिकल्स में सात पॉइंट तिरसठ परसेंट की इस फंड की होल्डिंग्स हैं, एलोकेशन है। चलिए बढ़ते हैं अपनी बात की ओर और, और मार्केट कैप के बारे में बात करते हैं। तो देखिए एक मिड कैप फंड है तो सबसे ज़्यादा जो इसका मार्केट कैप है, होल्डिंग है, पोर्टफोलियो में जो कैटेगरी है वो मिड कैप कंपनीज के स्टॉक्स की है जो कि 69 परसेंट है और लार्ज कैप में 19 परसेंट की और जो अदर्स में 11 परसेंट की और स्मॉल कैप में सिर्फ एक परसेंट की इसकी होल्डिंग्स हैं। इक्विटी में टोटल 89 परसेंट की जो होल्डिंग है इस फंड की पोर्टफोलियो है और अनदर क्लासेस में डेट सिक्योरिटीज़ में और अनदर जो एसेट्स हैं उनमें इलेवन परसेंट की, ग्यारह परसेंट की जो है पोर्टफोलियो है। रिस्क वो है जो इस फंड का रिस्कोमीटर है मॉडरेटली हाई है। तो fund versus benchmark returns twenty financial year twenty twenty one में जो कि अभी चल रहा है ईयर टू डेट, जब से फाइनेंशियल ईयर twenty one twenty one शुरू हुआ है तब से लेके अब तक बेंचमार्क ने जो रिटर्न दी है, सॉरी फंड ने जो रिटर्न दी है वो है तीस पॉइंट सैंतीस परसेंट की रिटर्न और जो बेंचमार्क ने रिटर्न दी है वो है उनतालीस पॉइंट अस्सी परसेंट की रिटर्न। तो बढ़ते हैं अपनी बात की और सबसे बेस्ट रिटर्न जो फंड ने दी हैं पी टाइम पीरियड है वो भी उसके बारे में बात करते हैं। तो वन मंथ की जो सबसे बेस्ट रिटर्न जब फंड ने दी थी वो थी छः पाँच दो हज़ार चौदह से लेके छः छः दो हज़ार चौदह तक फंड की जो रिटर्न थी चौबीस पॉइंट अड़तीस परसेंट की फंड ने रिटर्न दी थी और तब बेंचमार्क ने जो रिटर्न दी थी तेईस पॉइंट पैंतालीस परसेंट की रिटर्न एक मंथ में दी थी। और क्वार्टरली बात करें तो चौदह तीन दो हज़ार चौदह से लेकर सत्रह छः दो हज़ार चौदह तक क्वार्टरली उनतालीस पॉइंट सतानवे परसेंट की रिटर्न इस फंड ने दी थी और बेंचमार्क ने छत्तीस पॉइंट पचानवे परसेंट की रिटर्न जो है क्वार्टरली दी थी। ईयरली बात करें तो सबसे ज़्यादा बेस्ट रिटर्न पीरियड था जो वो भी 2014 का रहा, तीन नौ दो हज़ार तेरह से लेकर तीन नौ दो हज़ार चौदह तक निन्यानवे पॉइंट तिरसठ परसेंट लगभग लगभग सौ परसेंट की रिटर्न इस फंड ने रिटर्न डिलीवर की है और उस टाइम बेंचमार्क की जो रिटर्न थी वो चौरासी पॉइंट छिहत्तर परसेंट की रिटर्न थी। और वो रिटर्न सबसे ख़राब रिटर्न जो आपको पता है ट्वेंटी ट्वेंटी में ही सबसे ज़्यादा किसी ने ख़राब रिटर्न दी हैं तो वो ट्वेंटी ट्वेंटी में ही दी हैं। पीरियड है जो सबसे ख़राब रिटर्न्स का बीस दो दो हज़ार बीस से लेकर तेईस तीन दो हज़ार बीस तक सबसे ख़राब रिटर्न्स नेगेटिव रिटर्न्स उनतीस पॉइंट चौवालीस परसेंट की रिटर्न, बेंचमार्क ने जो रिटर्न दी वो है सैंतीस पॉइंट छियानवे परसेंट की नेगेटिव रिटर्न। और जो तेईस बारह दो हज़ार नौ मंथ क्वार्टरली बात करें तो तेईस बारह दो हज़ार नौ से ले उन्नीस से लेके तेईस तीन दो हज़ार बीस तक नेगेटिव रिटर्न तेईस पॉइंट चौवन परसेंट की रिटर्न दी है। और वहीं बेंचमार्क ने जो रिटर्न दी थी नेगेटिव रिटर्न चौदह पॉइंट चौंतीस पॉइंट उन्नीस परसेंट की रिटर्न। ईयरली बात करें तो सत्ताईस दो दो हज़ार पंद्रह से लेके उनतीस दो दो हज़ार सोलह तक फंड ने नेगेटिव दी सोलह पॉइंट छियालीस परसेंट की रिटर्न और बेंचमार्क ने जो नेगेटिव रिटर्न डिलीवर की थी इन्वेस्टर्स को वो नेगेटिव रिटर्न थी दस पॉइंट तीस परसेंट की। तो चलिए फंड मैनेजर जी के बारे में बात करते हैं, अबाउट फंड मैनेजर जी। तो जो फंड मैनेजर जी हैं इस फंड को मैनेज कर रहे हैं वो है मिस्टर श्रेयस दिवालकर जी। डेजिग्नेशन है जो उनका पद है सीनियर फंड मैनेजर है एक्सिस एएमसी में। क्वालिफिकेशन है जो उनकी mister Shreyas is an engineering from U D C T and post graduate diploma in management from J B I M S in Mumbai. Experience है जो he joined the A M C in 2016। तो उन्होंने एक्सिस ए एम सी में 2016 में ज्वाइनिंग की and took over the responsibility of managing fund like Axis blue chip fund, Axis mid cap fund, followed by Axis multi cap fund in 2017। तो 2016 से ही वो AXIS MID CAP FUND और एक्सिस ब्लू चिप फंड, जो कि काफ़ी अच्छा फंड है, ब्लू चिप कैटेगरी की कोई भी बात करें तो सबसे पहले एक्सिस ब्लू चिप फंड का ही नाम आता है। और एक्सिस मल्टी कैप फंड को भी 2017 में उन्होंने मैनेज करना शुरू कर दिया। Prior to this he was associate with P N B B N P Paribas A M C as a fund manager for more than 5 years. तो इससे पहले A M C, Axis A M C को ज्वाइन करने से पहले वो 5 साल B N P Paribas A M C में काम कर चुके हैं, वहाँ पर भी फंड को मैनेज करते थे। He was also worked as a research analyst more than 5 years. He has also worked as a research analyst at I D F C asset management company. तो रिसर्च एनालिस्ट का भी काम किया इन्होंने I D F C asset management company में जुलाई 2008 से लेकर जून जनवरी 2011 तक। एंड I D F C securities में 2005 से लेके 2008 जुलाई तक इन्होंने I D F C securities में भी काम किया रिसर्च एनालिस्ट के। फंड जो है मैनेज कर रहे हैं, टोटल 9 स्कीम्स को ये फंड अभी मैनेज कर रहे हैं। आपको बताया Axis equity hybrid equity fund और Axis mid cap fund, Axis blue chip fund और एक्सिस मल्टी कैप फंड। तो ऐसे कई 9 फंड्स हैं जिनको ये मैनेज कर रहे हैं। तो काफ़ी शानदार फंड है जो इन्वेस्टर्स मिड कैप फंड्स में investment करना चाहते हैं और उन्होंने अभी तक नहीं किया, वो इस मंथ में इस फंड में मिड कैप कैटेगरी के किसी फंड में investment करना चाहते हैं और जिनका व्यू है जो 5 से लेकर 6 साल तक के लिए investment करना चाहते हैं, तो उस टाइप के इन्वेस्टर्स हैं जो इन फंड में investment कर सकते हैं। तो बात करूंगा यहीं पर, अगर वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।